Uniform civil code, uniform civil code, uniform civil code. क्या कोई स्कूल का यूनिफॉर्म है पहनने से?
नमस्कार दोस्तों, Uniform civil code यानी कि समान नागरिक संहिता पूरे देश के नागरिकों के लिए एक समान कानून, एक जैसा कानून, मतलब सभी धर्म समुदाय के लोगों के लिए शादी, तलाक या किसी को adoption यानी कि गोद लेने आदि कानून में समानता पैदा करने का जो प्रावधान देता है वो होता है Uniform civil code. जो अभी हर धर्म के लोग इन मामलों को निपटाने के लिए अपने अपने पर्सनल लॉ के हिसाब से करते हैं, हिंदू धर्म को छोड़कर। स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं है जो स्टार्टिंग में हमारे चुने हुए प्रतिनिधि बोल रहे थे। भारतीय संविधान के आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन तक राज्यों के लिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स डिफाइन हैं, जिनमें से आर्टिकल चवालीस कहता है कि राज्य भारत के पूरे क्षेत्र में सिटीजन्स के लिए एक Uniform civil code बनाने का प्रयास करेगा। अब जब दिल्ली की एक कोर्ट ने डिसीजन में Uniform civil code को फिर से हवा दे दी है तो इस पर डिबेट दोबारा स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग सोच रहे होंगे कि कोर्ट ही क्यों ना बोल दे कि तीन महीने या छः महीने के अंदर बन जाना चाहिए यूसीसी, पर ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारे संविधान में डायरेक्टिव प्रिंसिपलforstate के लिए कोर्ट नहीं जाया जा सकता, इसलिए इसे कोर्ट द्वारा लागू नहीं कर सकते, यानी इसे कोई भी स्टैट्यूटरी पावर नहीं है, इसको सिर्फ राज्य ही अपना सकते हैं। अब आप एक चीज़ सोचिए कि अगर हमारे देश में ऐसा होता कि डकैती, चोरी, फ्रॉड और मर्डर की सज़ा एक धर्म में एक तरह की होती, दूसरे धर्म में अलग तरह की होती, तो हमारे देश का क्या हाल होता अगर I P C, C R P C ना होती। समान नागरिक संहिता के विषय में चर्चा आज की नहीं है। जब ब्रिटिशर्स भारत में आए थे तो उन्होंने पाया, उन्होंने यहाँ देखा कि हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, यहूदी आदि सभी धर्मों के लोग अलग अलग धर्म संबंधित नियम कानून अपना रहे हैं। जैसे हिंदू धर्म में पुनर्विवाह वर्जित था, जबकि मुस्लिम धर्म में पुनर्विवाह कर सकते थे। हिंदू धर्म में बाल विवाह वैलिड था, शादी की कोई उम्र सीमा नहीं थी। ऐसा अनेक धर्म संबंधित नियम थे। वहीं मुस्लिम धर्म में तीन बार तलाक बोलने मात्र से ही अपने जीवन में से पुरुष स्त्री को अलग कर सकता था, जो अभी तक चला आ रहा था। अंग्रेजों ने शुरू में इस पर विचार किया कि सभी भारतीय नागरिकों के लिए एक ही नागरिक कोड होना चाहिए, एक ही संहिता बनाई जाए, पर धर्मों के डिफरेंसेस, विविधता और सबके अपने अपने कानून होने के कारण उन्होंने यह विचार छोड़ दिया। पर देश की आज़ादी के साथ साथ भारत के हिंदू धर्म के कानून समय के हिसाब से बदलते गए, पर मुस्लिम धर्म में आज़ादी के पचास से साठ साल के बाद भी अभी भी रूढ़िवादी नियम कानून चल रहे थे, चल रहे हैं, जो पुरुष और महिलाओं को समान अधिकार से वंचित रखते हैं।
आपके मन में सवाल आ रहा होगा, जब हिंदुओं के रूढ़िवादी कानून बदल गए तो हमारे मुस्लिम भाई बहनों के लिए क्यों नहीं हुए? इसका कारण है धर्म को मानने वाले अधिकांश लोगों ने इसका बिना किसी सोच समझ के विरोध किया है, जबकि हिंदुओं के लिए जो बदलाव हो चुके हैं उसमें सबसे ज़्यादा सहयोग धर्म के लोगों ने ही किया है। आखिर मुस्लिम समाज या मुस्लिम लोग समान नागरिक संहिता के खिलाफ क्यों हैं? मुसलमानों का कहना है कि हमारे लिए अलग से कोई कानून बनाने की ज़रूरत नहीं है, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे लिए कानून पहले से ही बने हुए हैं जिनका नाम है Shariyat. हम ना इससे एक इंच आगे जा सकते हैं और ना एक इंच पीछे। इसका मतलब नहीं है कि बाकी कौम अपने लिए कैसा सिविल कोड चाहते हैं वो अपने लिए बना लें। हमारा सिविल कोड वही होगा जिसकी अनुमति हमारा धर्म देता है। पर दोस्तों, आपको याद दिला देते हैं कि कई मुस्लिम देश ऐसे हैं जैसे टर्की, ट्यूनेशिया, मोजाम्बिक जैसे देशों ने ऐसे नागरिक कानून बनाए हैं जो Shariyat के अनुसार नहीं हैं। समान नागरिक संहिता किसी भी देश के लिए कुछ कारणों से बहुत ज़रूरी होती है। एक ही नागरिक संहिता होने से विभिन्न संप्रदाय जो हैं, विभिन्न धर्म के लोगों के बीच एकता की भावना पैदा होती है। इससे राष्ट्र भावना पनपती है। एक ही विषय में अलग अलग कानूनों की भरमार होने से जो हमारा जुडिशरी सिस्टम है, जो कोर्ट है, उसको कितना फेस करना पड़ता है, दिक्कतें हम देख ही सकते हैं। यह धारणा गलत है कि कॉमन सिविल कोड केवल मुस्लिम नागरिक कानून में ही बदलाव लाएगी। जब देश के लिए एक समान नियम होगा और वो समय और अभी की परिस्थितियों के हिसाब से बनाया जाएगा, जिसका फ़ायदा सभी धर्म के लोगों को होगा। जैसे समय के अनुसार अलग अलग कानून अपडेट होते हैं, बदले जाते हैं, जैसे नई नई टेक्नोलॉजी, नया सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन मांगता है, वैसे ही समय और आधुनिकीकरण के हिसाब से धर्मों के अनुयायियों को भी अपने धर्मों के मानने वाले लोगों के लिए कोड को अपनाना चाहिए, उसको अपडेट कराना चाहिए। आशा करते हैं इस वीडियो के बाद हम सभी यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए एक सुर में आवाज़ लगाएंगे और उसे सपोर्ट करेंगे। दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपनी राय कमेंट सेक्शन में सिविल कोड के लिए ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।